jio academy में यदि PhD entrance exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं BarkatullahUniversity से, तो ये है ज्योग्राफी का सिलेबस, भूगोल का सिलेबस है ये। Entrance exam, PhD entrance exam का है। दो घंटे का पेपर होगा, हंड्रेड मार्क्स का होगा। यदि आप यूआर से बिलोंग करते हैं तो फिफ्टी क्वेश्चंस आपके सही होने चाहिए। Part A and part B दोनों को मिलाकर हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे। पार्ट ए में आ, पार्ट ए में शोध प्रविधि जिसमें फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे, पार्ट बी में जो आपके सब्जेक्ट रिलेटेड रहेगा जिसमें फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे। और प्रत्येक यूनिट जो होगी, जैसे पार्ट ए में फाइव यूनिट्स होंगी, पार्ट बी में भी फाइव यूनिट्स होंगी। सभी इकाइयों में पाठ्यक्रम का समान विभाजन किया जाएगा, ऋणात्मक मूल्यांकन नहीं होगा, है ना, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो चलिए अपन देख लेते हैं रिसर्च मेथोडोलॉजी पार्ट ए की बात कर लेते हैं, क्या क्या है कंटेंट्स इसमें है। पहला यूनिट है भूगोल में शोध की संकल्पना, भूगोल में अनुसंधान की सार्थकता, शोध के निगमनात्मक एवं आगमन उपागम, शोध के प्रकार, परंपरागत, व्यवहारिक एवं प्रयोगात्मक शोध। सेकेंड यूनिट है शोध समस्याओं की पहचान, शोध विषय का चुनाव, अवलोकन विधियां, शोध के विभिन्न स्तर, शोध का विशिष्टीकरण एवं शोध के उद्देश्य, शोध साहित्य की विधियां, संदर्भ एवं ग्रंथ सूची का निर्माण, संक्षेपिका, सार लेखन। यूनिट थर्ड है भौगोलिक आंकड़ों का एवं सूचनाओं की प्रकृति, स्थानीय एवं अस्थानिक, कालिक, मात्रात्मक, गुणात्मक, प्राथमिक एवं द्वितीयक आंकड़ों के स्रोत, आंकड़ों के दर्शाने के लिए विधियां, रेखीय, सांख्यिकीय, सूचांकों एवं चरों का चुनाव, प्रश्नावली, अनुसूची, साक्षात्कार, है ना, अनुसूची अलग है, साक्षात्कार अलग है, प्रश्नावली अलग है। ये सारे क्या है यूनिट थर्ड में है टॉपिक। चलिए अपन फोर्थ यूनिट की बात कर लेते हैं। फोर्थ, फोर्थ यूनिट में है परिचयन के प्रकार एवं विधियां, संभवित एवं गैर संभवित प्रतिचयन, परिकल्पना परीक्षण, chi, chi square, T test and एक टेस्ट होता है केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, ये आपको आना चाहिए। माध्य, माध्यिका, बहुलक, चतुर्थांक विचलन, प्रमाप विचलन, ये सारे यूनिट सेकेंड सॉरी फोर्थ में था, इंग्लिश में और हिंदी में भी है, ठीक है। प्र, प्रसरण, प्रसरण एवं क्षय प्रसरण का विश्लेषण। इसी तरीके से फिफ्थ यूनिट है साधारण सह सह संबंध, सह संबंध गुणांक, प्रतिगमन विश्लेषण, बहु बहुगुणी सह संबंध, बहुगुणी प्रति प्रतिगमन आंकड़ों का रेखीय प्रस्तुतिकरण। ये रेफरेंसेस बुक है कि कहाँ से पढ़ सकते हैं आप, ठीक है। ये सारी बुक्स के नेम हैं, जहाँ से आपको अच्छा लगता हो, जो भी बुक आपके पास अवेलेबल हो उस बुक से आप पढ़ सकते हैं। अब हम पार्ट बी की बात कर लेते हैं। पार्ट बी में फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे, ज्योग्राफी का पेपर रहेगा और ये आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे, फिफ्टी, फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे। यूनिट फर्स्ट की बात कर लेते हैं, भू आकृति विज्ञान, जिसमें आप मौलिक संकल्पनाएं पढ़ेंगे और अपक्षय अपरदन, भू अभिनीति, जो आप डिटेल में बताऊंगी तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगा, आप देखते रहिएगा। ये सारे वीडियोस का वो है, मतलब इसमें सारा टॉपिक है।
एक यूनिट में आप देख लिया। सेकेंड यूनिट की बात कर लेते हैं। सेकेंड यूनिट में आप इंग्लिश में ये रहा। जनरल आइडियाज़ के लिए मैं बना रही हूँ ये वीडियो। आप इस, इसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं व्यू के साइट में। चलिए अपन हिंदी में देख लेते हैं। सेकेंड यूनिट है, इसमें जलवायु विज्ञान है, समुद्र विज्ञान। इसके हम डिटेल में जैसे जलवायु विज्ञान में आप पढ़ेंगे वायुमंडल की संरचना, रचना, वायु, सूर्य ताप क्या होता है, सूर्य का उष्मा है ना, बजट, तापमान का वितरण क्या है, वायुमंडलीय दाब, वायु वायु का समान परिसंचरण, ये सब आप देखेंगे। इसी तरीके से यूनिट सेकेंड में है समुद्र विज्ञान। ये सारे हैं टॉपिक आपके उसमें सेकेंड यूनिट में हमने हमने देख लिया है। अब हम थर्ड यूनिट की बात कर ले कर लेते हैं। ये है इंग्लिश में थर्ड यूनिट। अब अब हम आगे देख लेते हैं। यूनिट थर्ड में है भौगोलिक विचारधारा का इतिहास, ये सारे है ना। चलिए और अपन आगे देख लेते हैं। हिंदी में आपने देख लिया, अब इंग्लिश में देख लीजिए फोर्थ यूनिट को। फोर्थ यूनिट को जिसमें है इकोनॉमिक ज्योग्राफी है ना, और geography of India, population geography, इसमें ये सारी चीज़ें हैं। अब अब हम बात कर लेते हैं हिंदी में आर्थिक भूगोल, भारत का भूगोल, जनसंख्या भूगोल। अब हम बात कर लेंगे फिफ्थ यूनिट की, इसमें रीजनल प्लानिंग है, सेटलमेंट ज्योग्राफी है, है ना, पॉलिटिकल ज्योग्राफी है, रिमोट सेंसिंग है ना, जीआईएस है। आप अच्छे से देख सकते हैं। इसमें digital mapping, geographic information system, GIS का मतलब क्या होता है, ज्योग्राफी इंफॉर्मेशन सिस्टम। अब हम यूनिट फिफ्थ की बात को हिंदी में कर लेते हैं। प्रादेशिक योजना योजना है, अधिवास भूगोल है, राजनीतिक भूगोल है, इसी तरीके से सुदूर संवेद संवेदन जीआईएस है, है ना, जो अपन ने पहले ही देख लिया। क्या था जीआईएस का full form, geographic information system. ये सारे रेफरेंसेस बुक हैं, यहाँ से आप पढ़ सकते हैं। या तो आपने पीजी करा है तो आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा ये एंट्रेंस एग्जाम, यदि आपने अच्छे से पीजी करा है तो। अदरवाइज़ यदि आपने ऐसे ही पीजी कर लिया है तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो सकता है आपके लिए। आप तैयारी करते रहो एंड thank you.